हेलो गैज कैसे हैं आप सबसो आज किस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं आर्जबी स्ट्रिप लाइट की सोज़स्ट कि आप यह देख सकते हो यह है पैकेज जो कि हमें एमजन के तरब से रिसीब हुआ है और आप इसका प्राइज भी यहाँ पर देख सकते हो आप इसका प्राइज भी यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर इसका प्राइज जो है 380 रुपया दिखा रहा है और इसको मैंने प्रचेज किया है तो हम देखते हैं इसके अंदर में कितना मीटर का लाइट मिलता है और यह अच्छे काम करता है कि नहीं इसके अंदर में हम इसको purchase कर सकते हो तो सबसे फिर इस package को हम unbox कर लेते हैं इस type का यह मिलता है जिसको हम हटाते हैं और देखते इसके अंदर में हमें क्या मिला है यह तो कहा गया है कि यह RGB strip light है बर यह RGB strip light नहीं है यह दूसरे type का light है जो कि यह waterproof है जिसके आप यह देख सकते हो इसके अंदर में हमें कुछ नहीं बिला सिर्फ इसके अंदर में यह light है जो कि आप यह waterproof है जिसके आप यह देख सकते हो अगर आपने बहुत सारे घर में गया होंगी तो आप आप देखेंगों कि छट के ceiling में इसी light का वारिंग किया गया रहता है क्योंकि वह RGB strip light होता है वह ख तो आप यह देख सकते हो यह 5 मींटर का light है और आप इसका चप articulated यहाँ पर देख लोगजरिक आपको यह quality इसका दीख रहा होगा इसका कॸकेस कर ले초 के-क एक जो सेवाइट कंए एसका क्वालिटी इह पर देख सकते हैं इसका क्वालिटी और यह लाइट आपको ट्व și मिलते हैं हाथ इनग धीकरा होगा आपको to sayollen देहों कि ऐसा मिलता है धीजि AK trivia आपको वाल्टेश कैसे और किस तरह लाइट है इसमें से पिंक कलर आता है या व्लू कलर आता है या ब्राम कपल आथा है ओकी है ओकि है आज और लहा हूँ देख सकते हैं आंसे भाइ इसके क्यों किकलरडस्त आप इसका अपगा सब्सक्षाल काफी जबरदस्त है और यह काफी मोठा भी है यह इस्ट्री प्लाइट से काफी है जैसके आप यह देख सकते हो तो चलो इसमें अभी हम वाइडिंग करते हैं और सबसे पर यहां पर यह देख लो यहां पर आपको एक एडप्टर मिलते हैं और यहां पर आपको एक एडप्टर मिलते हैं आप इस इस adapter को इस तरह से आप खोल भी सकती हो और आप यह देख सकती हैं यह दोनों अलग हो चुके हैं देखो यह भी अलग हो चुके हैं तो अगर आप इसको set करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको यह तो अंदर में ही रहेगा यह जो cover है वो अंदर में ही रहेगा और आप इन दो कि इस तरह से connect करना जैसके भी मैं कर रहा हूं सैद आपको दीख रहा होगा थोड़ आपको problem होगा first time but try करोगे तो हो जाएगा आपका भी तो आप इसको इस तरह से connect कर देना और आप यह जो cover था white लगा लेना लगाने के बाद आपका यह complete हो चुके हैं तो अब इसमें हम supply देते हैं और फैनली आप यह देख सकते हो अब यह light यहाँ पर जलने लगे हैं यह light waterproof है आप जाओ तो आप इसको पानी में देखके try कर सकते हो बट मैं आपको भी पानी में देखके try दिखाने वाला हूँ सबसे पहले आप यहाँ पर यह देख लो यहाँ पर एक last में यहाँ पर कोई जोर है तो आप यहाँ पर टेप लगा देना नहीं तो यहाँ पर किसी को current भी लग सकता है तो आप यहाँ पर टेप लगा देना नहीं तो यहाँ से किसी को current लग साकता है तो जैसके आप यह देख सकते हो मैंने पानी पीने के लिए लाया था इसी में अब हम light डालते हैं तो यह रहा हमारा light इसको हम इस तरह से पकरते हैं और यहाँ पर हम पानी में डालते हैं सैद आपको देख रहा होगा पानी में यह खराब नहीं होते हैं मैंने आपको बता है न यह waterproof है आप चाहो तो आप अपने घर पे भी ट्राइ कर सकते हो आप पहले तीन मीटर मंगाओ और तीन मीटर का वह सब कुछ टेश्ट कर लो अगर आपको अच्छा लगे तो आप 100 मीटर भी मंगा सकते हो और पूरे घर में इसका वैरिंग कर सकते हो और गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दू यह light आपको बहुत सारे color में मिल जाएंगे red, blue, green, white, warm और multi color तो मैंने यहाँ पर blue color मंगाया है और आप चाहो तो तीन मीटर से लेकर 100 मीटर तक भी मंगा सकते हो आप अपने requirement के हिसाब से आप इसको select कर सकते हो color और इसका meter कितना meter आपको चाहिए आप वो select कर सकते हो तो चलो इसका details review हम आपको देते है है